हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है Vivek Mishra Trading में। डेस मिनिस्टर हम लोग जिस कंपनी को इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं Vakrangee Ltd है। तो कैसे आए हैं Q3 के नतीजे, उसी को हम लोग इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। जस्ट अभी जल्द ही आए हैं और इसकी कैसी कंडीशन है वो सारी चीज़ें चेक करेंगे और फिर उसके बाद चार्ट पे कहाँ पे बाई करने का नज़र आ रहा है और क्या टारगेट हो सकता है वो सब भी जानेंगे। तो मेरे साथ वीडियो में बने रहिए। जो चैनल पे नए हो चैनल सब्सक्राइब कर लें, नोटिफिकेशन बेल ऑल पे रखें जिससे आने वाले नेक्स्ट अपडेट आपसे मिस ना हो। आप टेलीग्राम पे भी ज्वाइन कर सकते हैं न्यूज़ और डिविडेंड अनाउंसमेंट के लिए, क्वार्टरली अर्निंग results के लिए। अभी लेटेस्ट काफ़ी सारी कंपनियों के डिविडेंड अनाउंसमेंट हुए हैं, तो आप लिंक से वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, वहाँ से ज्वाइन कर सकते हैं। ऑलरेडी काफ़ी ज़्यादा लोग वहाँ पे हैं तो आप भी ज्वाइन कर सकते हैं और बेनिफिट उठा सकते हैं, क्योंकि वहाँ पे बहुत सारा आपको डाटा आ, मिल जाएगा बहुत सारी कंपनियों का। चलिए अभी हम लोग फटाफट डिस्कस करते हैं इसको। तो फोर्टी रुपीज़ फिफ्टी फाइव पैसे के अराउंड ट्रेड कर रहा है शेयर। अर्निंग पर शेयर जो है वो जीरो पॉइंट एट फाइव की है, फोर्टी थ्री पॉइंट सिक्स फाइव की इसकी बिलियन की मार्केट कैपिटल है। डिविडेंड यील्ड की बात करें तो जीरो पॉइंट टू फाइव परसेंट अभी बेसिक बारह महीने का चल रहा है। प्राइस अर्निंग रेशियो की बात करें तो फिफ्टी पॉइंट वन फाइव का आ जाता है। Retail Trader है, Internet Retail Trader, ठीक है। अभी इसी को हम लोग आगे समझते हैं इसकी फाइनेंसेस को। तो यहाँ पे दिख जाएगा दोस्तों इसकी मार्केट कैपिटल जो इंडियन रुपीस में है वो four thousand two hundred ninety six crore की है, तो एक अच्छा नंबर आ जाता है मार्केट कैपिटल का। बुक वैल्यू जो है वो 25.5 है, तो बुक वैल्यू से अपने ऊपर ट्रेड कर रहा है फोर्टी रुपीज़ सिक्सटी पैसे के अराउंड। अभी बारह महीने की परफॉर्मेंस की बात करें दोस्तों तो बहुत बेहतरीन रही है कंपनी की। Forty three point six percent profit growth बढ़ा है और सिक्सटी परसेंट इसका सेल ग्रोथ बढ़ा है। प्रमोटर्स की होल्डिंग जो है वो फोर्टी टू पॉइंट सिक्स की है। ऑल टाइम इसका शेयर का प्राइस एक टाइम पे फाइव हंड्रेड फिफ्टीन रुपीज़ के अराउंड था, फिर अभी फेस वैल्यू वन है तो स्प्लिट होके इतना बिलो आया है। आर ओ ई की बात करें तो टू पॉइंट थ्री सेवन का है। रिटर्न ऑन एसेट जो है वो टू पॉइंट टू वन का है और क्वार्टर वाइज जो चल रहा है अभी कंडीशन वो नाइन पॉइंट सिक्स नाइन परसेंट का ग्रोथ हुआ है क्यू टू से क्यू थ्री में, जो जस्ट अभी आए हैं। चलिए अभी हम लोग इसी को अच्छे से समझते हैं विस्तार से कि कैसे नतीजे हैं और कैसी कंडीशन कंपनी की चल रही है। तो आपको ध्यान रखना है जो अभी नतीजे आए हैं, जो पिछला क्वार्टर है और जो लास्ट ईयर है। तो सबसे पहले हम लास्ट ईयर से कंपेयर करते हैं तो आपको दिखेगा दोस्तों कि लास्ट ईयर बस फोर्टी, सेवेंटी फोर करोड़ का ही प्रॉफिट हुआ था कंपनी को, मतलब सेल किया था कंपनी ने। और इस साल का जो सेल है वो 209 करोड़ का है, तो काफ़ी बड़ी जंप है। और ऑपरेटिंग का प्रॉफिट में भी आपको बहुत गजब का फर्क दिखेगा। लास्ट ईयर जो है बस सेवन करोड़ का था और यहाँ पे 43 करोड़ का है, तो ये बहुत बड़ी बात है। और आप पुराने क्वार्टर्स देखेंगे दोस्तों तो वहाँ पे भी नंबर नेगेटिव में चल रहे थे, मतलब इस टाइम पे जो कंपनी परफॉर्म कर रही है वो बहुत बेहतरीन है। पिछले इसके तीन क्वार्टर जो इस एफआई के रहे हैं वो देखेंगे आप लोग की लगातार इसमें ग्रोथ रहा है। और इसके अगर प्रॉफिट बिफोर टैक्स में बात करें तो वहाँ पे भी कंपनी क्लियरली जो इस बार का क्यू थ्री का रिजल्ट है वो लास्ट क्वार्टर से भी बेटर है और लास्ट ईयर से तो क्लियरली आपको बेटर दिखाई देगा। तो लास्ट ईयर नेट प्रॉफिट जो हुआ था दोस्तों वो हुआ था हम लोगों को, देखिए यहाँ पे आपको 17 करोड़ का प्रॉफिट हुआ था। और जो इस बार का प्रॉफिट है वो हम लोगों को दिख जाएगा कि ट्वेंटी नाइन करोड़ का प्रॉफिट यहाँ पे कंपनी पहुंच गई है और जो कि लास्ट क्वार्टर से भी बेटर है। तो क्लियरली दोस्तों इस बार के जो नतीजे आए हैं इस कंपनी के वो बहुत बेहतरीन है। प्रॉफिट लॉस बुक में भी कंपनी वापस से अब धीरे धीरे बेटर हो रही है, जो कि एक अच्छी बात है। इसमें देखिए दोस्तों एक होता है ना कंपनियों में कि एक बार अपना सेल पीक पे ले जाते हैं फिर थोड़ा थोड़ा डाउन होता है, तो वही इसमें भी होता हुआ दिखाई दिया हम लोगों को, पर वापस से अब कंपनी बेटर हो रही है तो वो एक अच्छी चीज़ दिखाई देती है। जैसे कि इसकी हम लोग बात करें, आपको दिखेगा यहाँ से क्लियरली ग्रोथ थी 2018 तक, फिर 2019 में इसको झटका लगा, काफ़ी ज़्यादा कम रिजल्ट बना इसका, फिर उसके बाद वापस से ये धीरे धीरे स्पीड पकड़ी है, तो ये अच्छी चीज़ दिखती है। और ये ग्रोथ जो है वो आने वाले दिनों में और ऊपर इस शेयर को ले जाने वाली है, क्योंकि नए नए इन्वेस्टर इसमें ज़रूर से आएंगे। फिलहाल में इसमें बात करें तो इसमें आपको दिखेगा कि इसके शेयर होल्डिंग पैटर्न में प्रमोटर्स के पास अच्छा पार्ट है, एफ I D I भी थोड़ा बहुत थोड़ा बहुत होल्डिंग्स रखा है और उसके बाद पब्लिक की होल्डिंग आ जाती है। इस पे चार्ट पे बात कर लेते हैं, फाइनेंसेस अच्छे दिख रहे हैं, तो चार्ट पे हम लोगों को देखने को मिल जाएगा दोस्तों कि जो अभी शेयर है वो आप इसको खरीदने के लिए अगर जाना चाहते हैं तो काफ़ी अच्छा रेंज अभी इसमें नज़र आता है चालीस रुपये के अराउंड बाई करने का। अगर ये आपको और डिप में मिलता है तो ये एक और भी अच्छा हो जाएगा। और अभी जो सपोर्ट है वो thirty five rupees seventy five पैसे के अराउंड है, तो आप इस लेवल से लेके आप इस शेयर को यहाँ तक बाई करने के लिए जा सकते हैं। Thirty seven rupees eighty five से फोर्टी रुपीज़ फोर्टी फाइव पैसे के अराउंड आप बाई करिए इसमें। और हम लोग जो टारगेट रखेंगे पहला वो फोर्टी सिक्स का हो जाएगा, और एक बार वो फोर्टी सिक्स अगर हिट होता है तो उसके बाद हम लोगों को इसमें फिफ्टी टू रुपीज़ एट्टी पैसे तक का टारगेट देखने को मिलेगा। और जब वो हिट होगा तो उसके बाद इसको एक बार मौका मिल जाएगा, शेयर को थोड़ा स्पेस मिल जाएगा और ये अपवर्ड और जाने की क्षमता रखता है। तो यही टोटल अपडेट था इस Vakrangee Ltd पे। Thanks for watching this video, मिलते हैं आपको नेक्स्ट कंपनी के साथ नेक्स्ट वीडियो में।